एक सवाल है Electoral Bonds के बारे में रशूल गांदी जो है हर भाषर में कहते हैं और विपक्ष के निता भी कहते हैं इसे धानली हुई है आपकी पार्टी के लोग भी कहते हैं कि अगर गलत है ऐसमे कोई गुझाईश हैन में तो वो कर सकते हैं क्या ये गलत फैसला था एलेक्टोरल बॉंड्स का? पहली बाता है कि हमारे देश में लंबे अर्शे से चर्चा चली है कि चुनावों में काला धन के बहुत बड़ा खतरनाख खेल हो रहा है देश के चुनावों को काले धन से मुक्ती मिले इसके लिए कुछ करना चाहिए चर्चा लंबे समय से चल रही है चुनावों में घर्टो होता ही होता है कोई इनकार नहीं कर सकता है मेरी पार्टी भी करती है सब पार्टिया करती है केंडिनी भी करती है और पैसे लोगों से लेने पड़ते हैं, सब पार्टिया लेती है, मैं चाहता था कहम कुछ कोशिश करें, कि इस काले धन से हमारे चुनाव को कैसे मुक्ति मेले, टांस्परेंट से कैसे आई, एक प्रामानिक पवित्र विचार मेरे में में था, रास्ते खोज रहे थे, एक छ जरढ ता रास्ता मिला वही पुर्णा है, व थे हिसमय भी क्लिम नहीं किया था, आज जो लोक जो पुलर-फुलर बड़न होनों सहाता, प्रलामेट डिबएट लिजे एक हमने कैसे काम किया है, जैसे हज़ार और दो हज़ार के नोट खथम करते है, चुना में वही बड़े को अटे कहा था कि 20,000 रुपिय तक पुल्टिकल पार्टिया कैस ले सकती है। मैंने कानून बना कर दिया कि 20,000 को डहेजर कर दिया। क्यों? क्योंकि मैंने ही चाहता था कि कैस वाला कारोबार चले। फिर मैंने कहा है कि इलेक्टरल बॉंड कि जो पार्टि अपना शिक्रशी मैंटेन करना चाहती है। होता था क्या? जयसे हम पहले बीजेपी में चैक्से पैसा लेंगे यह यह ताइगिया। तो सब व्यापारी लोग हमें आकर के कि हैं सब हम चैक्से दे नहीं सकते। हम क्यों नहीं दे सकते। говорить, हम रिखए देंगे तः हमे लिखना पड़ोगा हम लिखंगे तो जो सरकारी उो देखेगी कि ये विपक्ष को इतना पैसा दिया तो हमें तो परिशान करेंगे तो गोले हम तो पैसे देने क लिए थेय लिए है लिगे जॉ Вас जीहेंगे तो मुझे याद हमारे नब्बे के दसक में जो चुनाओं में हमको बड़ी दिक्कत आई थी, बैसे नहीं थे हमारे और हम नियम लगा के बैटे थे, कि हम चेक्षे लेंगे, देने को तेहार थे, चेक्षे देने के इम्मत नहीं थी, तो यह सारी चीजों का बुझे प्रता थ तो मैं रहिए तो हमने का प्रशा है अब देखिये, एलेक्टोरल बॉंड नह उते हैं, तो किस वेवस्ता में ताक़त है को ढूण के निकालते हैं कि पैसा कहां से और कहां गया, यह तो इलेक्टोरल बॉन की सकसे स्टोरी है, कि एलेक्टोरल बॉंड थे, तो आपको ट्रे इसके चर्ता हो, मुझे जो चिंता है, वो, मैं यह कभी नहीं कहता हूँ, निर्डे में कोई कमी नहीं होती है, निर्डे तो चर्ता कर शिक्ते हैं, सुधार्ते हैं, इसमें भी सुधार के लिए बहुत संभागा है, लेकिन, आज हम पुरी तरह काले धन के तरफ देश को धके अब देखिए, इलेक्टोरल बॉंड का भी विश्रस्ताजी, इसा जूट चल रहा है, कुल देश में तीन हजार कम्पनियों ने इलेक्टोरल बॉंड दी है, उसमें तीन हजार में चब्वीस कम्पनियां ऐसी हैं, जिन पर कारिवाई दिये, यह कहते हैं ने, इडी वीडी तीन हजार डोनर है, उसमें से रुप चब्वीस, और उनमें से सोला कम्पनियों ऐसी थी, छापा जब लगा, उस समय बॉंड खरीदा, कोई जोड सकता है इसको, अगर बॉंड खरीदा, लोगें जोड रहे हैं, उसकी इविशता ही है, कि यह जो सोला कम्पनियों ने बॉं 53% BJP के विरोदी पार्टीयों को मिली है, अगर पूरे जोड जाएं तो, मैं यह 16 कंपनियों कोई एडी चिपिया डोन खरीदा लिओन से समय एक्षिण हुआ और बॉंड बॉंड भी निकला, 37% एमां उन बॉंड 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 भी इसका मतलब की, इसक 63% पैसा विपक्ष के पास जाए और आप आरो फंपल लगाएं लेकिन उनको गोल मोल बोलना है और भाग जाना है